नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए अब डिफेंस सेक्टर के अंदर प्राइवेट कंपनियों का योगदान लिया जा रहा है और उन्हें आगे बढ़ने के लिए मौका दिया जा रहा है। और अभी दोस्तों, कुछ दिन पहले ही मैंने आपको बताया था कि देश का पहला रॉकेट बनाया गया प्राइवेट कंपनी के द्वारा। तो अब दोस्तों, हमारे पिनाका रॉकेट लॉन्चर को एक प्राइवेट कंपनी को ऑर्डर दिया गया है और ये अच्छा खासा ऑर्डर है। आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, प्राइवेट इंडस्ट्री को बूस्ट देने के लिए डिफेंस मिनिस्ट्री ने एक फैसला लिया है कि वह लगभग 5000 करोड़ रुपए की डील के लिए ऑर्डर देगी, जिसके अंदर locally Pinaka multi barrel rocket launcher system को एक प्राइवेट कंपनी के द्वारा बनाया जाएगा और इसे आर्मी को दिया जाएगा। और इससे न केवल प्राइवेट इंडस्ट्री को बल मिलेगा, बल्कि बहुत सी जॉब भी पैदा होंगी आने वाले महीनों के अंदर। दोस्तों, ये कॉन्ट्रैक्ट 2017 से पेंडिंग था और बहुत कोशिशें हो रही थी कि इसे फाइनल कर दिया जाए और अब दोस्तों ये प्राइवेट सेक्टर कंपनीज को दिया जा रहा है। अगर हम कंपनीज की बात करें तो ये लार्सन एंड टोब्रो और इसके अलावा Tata aerospace and defence system को जाएगा और इसके अलावा बहुत सा हिस्सा इसका पब्लिक सेक्टर की कंपनी बीईएमएल को भी जाएगा, क्योंकि वो इस रॉकेट लॉन्चर के लिए ट्रक सप्लाई करेगी। दोस्तों, पिनाका प्रोग्राम हमारा होम ग्रोन प्रोग्राम है और ये हमारी एक सक्सेस स्टोरी है और इसकी दो रेजिमेंट ऑलरेडी वर्क कर रही है हमारी आर्मी के साथ और डीआरडीओ ने इसका टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र भी किया है प्राइवेट सेक्टर में ताकि इसकी मैन्युफैक्चरिंग हो सके और साथ ही इसका एम्यूनिशन यानी कि इसका रॉकेट भी बनाया जा सके। और अभी जो नई छह रेजिमेंट इसकी बनाई जाएँगी उसमें से चार को एलएनटी बनाएगी और दो को टाटा एरोस्पेस एंड डिफेंस बनाएगी। और आर्मी की तरफ से प्राइवेट सेक्टर को दिया गया ऑर्डर अगर हम बात करें तो ये सबसे बड़ा ऑर्डर कहलाएगा। और दोस्तों, मई के अंदर रिपोर्ट आई थी कि पिनाका प्रोग्राम को अब कोरोना वायरस क्राइसिस के दौरान लोकली बनाया जाएगा। इससे न केवल हमारी प्राइवेट इंडस्ट्री को बूस्ट मिलेगा, बल्कि जो हमने वेपन सिस्टम इंपोर्ट करने से और जिसके अंदर डिले हो रही है तो वही मनी इसके अंदर यूटिलाइज की जा सकती है। और इसी मंथ ही दोस्तों प्राइवेट कंपनी के द्वारा बनाया गया रॉकेट को हमारी आर्मी के द्वारा सफलतापूर्वक टेस्ट फायर्ड किया जा चुका है। और इस पिनाका रॉकेट का टेस्ट पोखरन के अंदर किया गया, जहां इसने एक्यूरेटली अपने टारगेट को हिट किया और इस रॉकेट को इकोनॉमिक एक्सप्लोसिव लिमिटेड ने इंडिया में ही मैन्युफैक्चर किया और ये अपनी तरह का पहला ऐसा म्यूनिशन है जिसे प्राइवेट सेक्टर ने इंडिया में बनाया है। और डीआरडीओ के लिए भी ये एक सक्सेस स्टोरी बताई जाएगी, जो कि कोशिश कर रही है टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करने का मैन्युफैक्चरिंग के लिए प्राइवेट कंपनीज को। और दोस्तों, अंत में आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि वो भी समय था जब हम रशिया से इस सिस्टम को इंपोर्ट करते थे, जिसका नाम था B M twenty one Grad multi barrel rocket launcher और इसे बहुत से देश आज भी इंपोर्ट करते हैं, लेकिन हमने अपना सिस्टम बनाना शुरू कर दिया है और अभी हमारा प्राइवेट सेक्टर इसे बनाएगा। इसकी रेंज 40 किलोमीटर है, लेकिन आपको ये भी बताना चाहूँगा कि डीआरडीओ अभी रिसेंटली ही सफलतापूर्वक पिचहत्तर किलोमीटर रेंज वाला पिनाका रॉकेट भी टेस्ट फायर कर चुका है और जल्द ही इसे भी बना लिया जाएगा। धन्यवाद, जय हिंद।